इस दिवाली को इसे बनाए और अगली दिवाली तक रख कर खाएं महीनों खराब नहीं होंगे मुह में डालते ही घुल जाएंगे इसे आप बहुत ही कम समय में घर पर बहुत ही असानी से बना सकते हैं इसे बनाने के लिए कौन-कौन सी चीज़े प्रेयोग होती है कौन-कौ चम्मच रिफाइन डाल लिया गया है और इस मैदे में डाल दिया गया इससे क्या होगा दोस्तों इसमें बहुत ही अच्छा खस्ता पनाएगा खस्ता पन से बहुत ही खाने में टेस्टी और मैदाल लगेंगे और मुह में डालते ही आसानी से घुल जाएंगे तो अच्छी थोड़ा थोड़ा गुनगुना पानी डाल कर इसका डो हम लोग ready कर लेते हैं गुनगुना पानी इसलिए डाला जा रहा दोस्तो ताकि आसानी से और जल्दी से इसे हम लोग बना सके गुनगुना पानी से ज्यादा समय नहीं लेगा रेष्ट होने में 10 से 15 मिट के लिए इसे लंबा लंबा हम लोग बेलेंगे और इसका सक्कर पारे बनाना इस्टार करते हैं तो ये देखिए हां तो इसे प्रेज कर दिया जा रहा है उसके बाद इसे जो रोटी का आटा होता है उसी तरीके से ये डो ready हुआ है तो इसे लगभग लगभग इसमें हम लोग चार से पा इसे गोल कर लेंगे गोल करने के बाद आपको किसी पड़रे पर या किसी चीज पर इसे बेल लेना है और थोड़ा सा मोटा ही बेलना है रोटी जितनी मोटी होती है उसका दूना हम लोग को मोटा बेलना है और फूलेंगे और अंदर इसके जाले पढ़ जाएंगे आगे मे उनसार साइच बड़ा या छोटा कर सकते हैं इसे थोड़ा सा लंबे और चोको टाइप में इसे हम लोग काटेंगे तो यहाँ पर देखी इसे असानी से कट कर लिया जा रहा है कट करने के बाद इसे एक प्लेट में अलग निकाल कर रख लेना है इसी तरीके से सारे बेल-बेल के सक्कर पारे हम लोग तयार कर लेते हैं और इसे अलग एक प्लेट में रख लेते हैं यह देखी इतना मोटा इसे बेला गया है रोटी के दूना इसे बेला गया है जो पतली रोटी होती है उसका दूना इसी तरीके से बेल दिया गया है एक कडाही ली गई है कडाही में रिफायन डाल डाल दिया गया है जब ये तेल गर्म हो चुका तब इसमें जो है डाल दिया गया है धीरे धीरे ये अपने आप अलग हो जाएगा दोस्तों एक मेट तक इसे हम लोग ऐसे ही पकने देंगे उसके बाद इसे जब ये चारों तरफ धीरे धीरे अलग होने लगेगा तब इसे चम्मत से हम लोग चला देंगे और इसे मेडियम फ्लेम पर ज़ादा हाई फ्लेम पर नहीं फ्राइ करना है मेडियम फ्लेम पर लगवाग 3-4 इमड के समय लगेगा जब यह brown color के हो जाएंगे और full जाएंगे तब इसे हम लोग अलग निकाल लेते हैं जब यह brown color के हो जाएं और तेल के उपर आ जाएं इसका मतलब यह perfect पक चुके हैं इसे आपको निकाल लेना है बिल्कुल यह color हो जाया तब इसे आप इसे बाहर निकाल लें से एक प्लेट में रख दिया जाएगा इसी तरीके से सारे सकरबारों को हम लूंप फ्राई कर लेंगे यह देखिए फूल चुका है और अर अंदर से इसके परत वाई परत इसके अंदर जाल पढ चुका है जब हम लूँच से डालेंगे तो अंदर तक ये चासनी ही नी चीनी चलि जाएगी अब इसकी चासनी हम लोग तयार कर लेते हैं बहुत यसान business तयार हो जाएगी एक कडाही ली गई जितना हम लोगों ने मैंदा लिया था उतना ही हम लोगों को चीनी लेना है तब तक इसे हमको चलाते रहना है और लगभग लगभग तीन से चाल मिड़ कंदिर चीनी हमारी गल चुकी उसके बाद जब चीनी गल जाएगी तब इसे हम लोग एक मिड़ तक चासनी को उबालना है एक मिड़ के बाद यह परफेक्ट बन कर चासनी रेडी हो चुकी है कराही में डालने के बाद इसे चलाते रहना है बीच-बीच में इसे हम लोग चलाते रहेंगे लगभग एक से दो मिनट तक हो जाएगा तक इसे चलाते रहेंगे ताकि आपस में चिपके ना और तीरे-दीरे जिसे ठंडी होगी असानी से ये शूख जाएगी और अंदर त लाने वाला हूँ के साथ